Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to Logic Pathshala. आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे टेंथ मई के इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस। फ्रेंड, इस वीडियो का जो पीडीएफ है वो आप लोगों को मिल जाएगा टेलीग्राम पे, जिसका लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अदरवाइज़ आप टेलीग्राम पर डायरेक्टली भी सर्च कर सकते हैं लॉजिक पाठशाला 16। तो जब आप ये सर्च करेंगे तो आपको ग्रुप मिल जाएगा जहां से आप उसे डायरेक्टली भी ज्वाइन कर सकते हैं। और गाइस, आप अगर चैनल पे और वीडियोस को विजिट करना चाहते हैं तो आप लोग प्लेलिस्ट को ज़रूर चेक किया करें, क्योंकि हर एक चीज़ की अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है। जैसे आपका वीकली सीए हो गया, या आप अगर पुराना current affairs भी रिवाइज़ करना चाहते हैं 2021 का, तो एक प्लेलिस्ट है फुल current affairs के नाम से, जहां आपको 2021 की भी आपको रिवीजन वीडियोस मिल जाएंगी जिसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को रिवाइज़ किया गया है। तो इन वीडियोस को आप लोग ज़रूर चेकआउट करें, क्योंकि ये सभी वीडियोस आपको एग्ज़ाम में काफ़ी ज़्यादा मदद करेंगी। चलिए फिर शुरू करते हैं मोटिवेशन कोट से। If you want to see result, look at the things you are doing now. अगर आप चाहते हैं रिजल्ट्स तो आप उन चीज़ों को देखें जो आप इस टाइम पे कर रही हैं, क्योंकि आप जो इस टाइम पे कर रही हैं उसका इफ़ेक्ट आपको, मतलब उसका जो रिज़ल्ट है वो आपको मिलेगा फ्यूचर में। इसलिए हमेशा जो आप आज काम कर रही हो उसके ऊपर पूरा फोकस करें, उसको बहुत अच्छे से करें, बहुत हार्ड वर्क के साथ करें, ताकि आपको अच्छा सा, अच्छे से अच्छा रिज़ल्ट उसका मिल सके। शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। पहला क्वेश्चन है, with which country has India launch an industry task force in May 2022? अभी देखिए, भारत ने कौन से देश के साथ मिलकर एक उद्योग कार्यबल को शुरू किया है? राइट आंसर हो जाएगा यूनाइटेड किंगडम के साथ मिलकर इस इंडस्ट्री टास्क फोर्स को शुरू किया गया है। ये, अ, जो है जॉइंट कमीशन है जो कि इंक्रीज़ करेगा क्रॉस इंडस्ट्री कोलैबोरेशन, और साथ ही साथ में जो यूनाइटेड किंगडम और इंडिया के बीच में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है ना, उसको भी, अ, एक तरीके से आगे बढ़ाने का ये एक जॉइंट कमीशन है जो कि इंडिया और यूनाइटेड किंगडम के बीच में शुरू हुआ है। अब ये किस किस के बीच में हुआ, तो देखिए Confederation of British Industry and Confederation of Indian Industry have created the new task force as part of an MU. कुछ रिसेंट हम बात कर लेते हैं इंटरनेशनल न्यूज़ की। तो देखिए, ब्राज़ील का जो लैंडस्केप गार्डन है सिटियो बर्ड मार्क्स, ये अभी यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में शामिल हुआ है। और ब्राज़ील की अगर सिटी भी पूछ लें कौन सी सिटी में है, तो ब्राज़ील के रियो डी जेनेरियो सिटी में है ये। इसके बाद नेक्स्ट न्यूज़ है, देखिए शांति शेट्टी ये कमला हैरिस की डिफेंस एडवाइज़र अपॉइंट हुई हैं। कमला हैरिस अगर आप जानते होंगे ये यूएस की वाइस प्रेसिडेंट हैं।
इजराइल ने सक्सेसफुली टेस्ट किया आयरन बीम का, जो कि एक नई laser based air defence system है। और इक्वाडोर बना पहला देश जिसने वाइल्ड एनिमल्स को क्या दिए हैं, लीगल राइट्स दिए हैं। तो फ्रेंड्स, आप लोग अगर बार बार देखिए न्यूज़ को रिवाइज़ करेंगे ना, पुरानी न्यूज़ जब आपके सामने वो बार बार आएगी तो डेफिनेटली आपको वो याद रहेगी ही रहेगी। तो इसलिए थोड़ा सा जब जो ये रिवीजन पोर्शन होता है ना, इसको आप लोग थोड़ा ध्यान ज़रूर करें। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, which Indian athlete has tie up with YouTube India to create short films for the platform. तो कौन से भारतीय एथलीट हैं जिन्होंने शॉर्ट फिल्म्स के लिए, शॉर्ट फिल्म को क्रिएट करने के लिए यूट्यूब इंडिया के साथ में टाई अप किया है? तो बात करते हैं एथलीट की, तो राइट आंसर हो जाएगा नीरज चोपड़ा। अच्छा, नीरज चोपड़ा जी का संबंध कौन से स्पोर्ट्स से है? तो ये भी आपको ध्यान रखना है, जैवलिन थ्रो से। ठीक है, स्पोर्ट्स से भी क्वेश्चन आपका पूछ लेते हैं। अब देखो इसका उद्देश्य क्या है। इसका उद्देश्य है it is aimed at taking the story of his meteoric rise, जो उनका एक तरीके से उदय रहा है कि वो कैसे विलेज से निकल के ओलंपिक के पोडियम पे उन्होंने टॉप पोजीशन हासिल करी थी टोक्यो 2020 में। तो वो जो उनका राइज रहा, वो जो उनकी पूरी जर्नी रही है ना, उस जर्नी को ही यहाँ पर जो है एक शॉर्ट फिल्म की तरह क्रिएट किया जाएगा और इसी के लिए नीरज चोपड़ा और यूट्यूब इंडिया के बीच में ये टाई अप हुआ है। J S W Sports which backs Chopra has facilitated the partnership between the two. तो आपको यहाँ पे एथलीट का नाम ध्यान रखना है। नीरज चोपड़ा जी की बात आपको एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखनी है, ये सेकंड इंडिविजुअल इंडियन एथलीट बने हैं आफ्टर अभिनव बिंद्रा, जिन्होंने ओलंपिक चैम्पियन या ओलंपिक ये चैम्पियन बने और ये दूसरे इंडिविजुअल बने हैं। इन्होंने जो है टोक्यो ओलंपिक में कौन सा मेडल जीता था? गोल्ड मेडल जीता था। तो ये इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, Padmashri awardee Rajat Kumar Kar has passed away in May 2022. He belongs to which state? अभी हाल ही में देखिए इनका निधन हुआ है, ये कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं? एक क्वेश्चन ये भी बन सकता था कि इनको जो पद्मश्री अवार्ड मिला है ये कौन से ईयर में मिला है। ये दो तरीके से पूछा जा सकता है। पहले बात करते हैं स्टेट, तो उड़ीसा राज्य से इनका संबंध है। अब पद्मश्री ने कब मिला, तो 2021 में लिटरेचर और एजुकेशन की फील्ड में इनको पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। याद रखिएगा ये दो क्वेश्चन यहाँ से आपको इम्पॉर्टेंटली पूछ सकते हैं और इनका फील्ड भी पूछ सकते हैं वैसे बेसिकली।
तो लिटरेचर से इनका जो है वो संबंध है, ये भी आप लोग ध्यान रखें। कुछ इंपॉर्टेंट ऑबिटरीज की बात करें तो देखिए हेमानंद विश्वाल जो कि चीफ मिनिस्टर थे उड़ीसा के फॉर्मर, इनका भी हाल ही में निधन हुआ। रुपिंदर सिंह, ये रुपिंदर सिंह सूरी ये एडिशनल सोलिसिटर जनरल थे। बाबा इकबाल सिंह ये थे सोशल वर्कर, इन सभी का देखिए निधन हुआ है 2022 में। सिंधु ताई सपकल ये सोशल वर्कर थी और पद्मश्री से सम्मानित इनको किया गया था। Rahul Bajaj chairman of Bajaj Auto, Rafiq Tarar Pakistan former president. तो देखिए ऑबिटरीज से फ्रेंड्स आपको कुछ कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकती हैं, वो आपको सिर्फ और सिर्फ वो ध्यान रखनी है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, in which state union home minister Amit Shah has launched several development project. तो कौन से स्टेट में जो होम मिनिस्टर अमित शाह हैं इन्होंने कई आ, सारे डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स को लॉन्च किया है? तो स्टेट कौन सा हो जाएगा यहाँ पे देखिए Assam is the right answer. ये ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स कि यहाँ पे बात जैसे अमित शाह की हो रही है तो एक तो इनके पास होम मिनिस्ट्री है, साथ ही में ध्यान रखिएगा इनके पास मिनिस्ट्री ऑफ कॉपरेशन भी है, यानी इनके पास सहकारिता मंत्रालय भी है। अच्छा, आपको असम से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ अगर आपको याद हो तो याद होगा कि जो ऑयल इंडिया लिमिटेड है ना, उन्होंने इंडिया का जो पहला commercial grade green hydrogen production plant है इसे कहाँ पे कमीशन किया है, तो इसे असम के जोरहाट में इसको कमीशन किया गया है। ध्यान रखिएगा ये इंडिया का पहला जो ग्रीन हाइड्रोजन प्रोडक्शन प्लांट है, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से। और एक और न्यूज़ ध्यान रख लीजिए चलिए असम से, तो असम की जो गवर्नमेंट है ना उन्होंने शुरू किया था नाइट फेरी सर्विसेज को, तो ये भी असम के सरकार के द्वारा शुरू किया था। अब बात करते हैं क्वेश्चन की, तो देखिए ये जो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स है इसको लॉन्च किया है अमित शाह जी ने, ये तो आपको ध्यान रखना। अब ये तीन दिन की विजिट पर गए थे असम में, वहाँ पर देखिए इन्होंने फाउंडेशन स्टोन रखा for the central workshop and store of central armed police forces, और जो भी स्टेट जो स्टेट पुलिस है नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स की। साथ ही साथ में देखिए इन्होंने असम की पुलिस को प्रेसिडेंट्स कलर मेडल से भी सम्मानित किया है, तो ये भी आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। बात आती है देखिए असम स्टेट की, तो यहाँ आप देख सकते हैं मैप में इस तरीके से असम है जिसकी कैपिटल है दिसपुर। स्टेटहुड डे सेलिब्रेट करता है ये 26 जनवरी 1950 को स्टेट या स्टेट का दर्जा मिला था इसको। चीफ मिनिस्टर हैं यहाँ के हिमंता विश्व शर्मा, गवर्नर हैं जगदीश मुखी। नेशनल पार्क में आप ये को सारे ध्यान रखने हैं, देखिए काजीरंगा, औरंग, मानस, रायमोना, डिब्रू साइखोवा, नामेरी, नामदफा, ये सभी आपके हैं। और एक और ध्यान रखेंगे देहिंग पटकाई, ये भी आपका कहाँ पर है, असम में है, ये सभी आपको ध्यान रखनी है।
क्वेश्चन है अगला, in which state the Poumai tribe has declared that Poumai inhabited areas will be drug free zone. देखिए जो वहाँ की पो, जहाँ वहाँ की पोमई ट्राइब है ना, उनके द्वारा ऐसी घोषणा करी गई है जो पोमई इनहैबिटेड एरियाज़ हैं, यानी पोमई जो बसे हुए क्षेत्र है ना, वो पूरी तरीके से ड्रग फ्री जोन हो जाएंगे। तो ये डिक्लेयर किसके द्वारा किया गया है? पोमई ट्राइब के द्वारा। अब ये जो पोमई ट्राइब है ये कौन से स्टेट की है, हमें यहाँ पे ये बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा देखिए Manipur is the correct answer. तो मणिपुर की है ये पोमई ट्राइब। अब देखिए जो लीडर्स हैं पोमई ट्राइब के, ऑल्सो उन्होंने ये भी बताया है कि जो कम्युनिटी है वो ज्वाइन करेगी, एक फाइट ज्वाइन करेगी fight against the drug menace in the state, यानी राज्य में नशीली दवाओं का जो खतरा है उसके खिलाफ लड़ाई में भी यहाँ की जो ट्राइब है वो, यहाँ की जो कम्युनिटी है वो शामिल होगी और इन सभी चीज़ों को रोकेगी। मणिपुर की कैपिटल है इम्फाल और मणिपुर में सीएम है एन बीरेन सिंह और मणिपुर में गवर्नर कौन है? तो याद रखिएगा फ्रेंड्स, ला गणेशन है यहाँ के गवर्नर। अभी फ्रेंड एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा मणिपुर के द्वारा कि जो जल शक्ति अभियान है, जिसको हमने एक ना, ये, उसके द्वारा एक कैंपेन शुरू किया गया था, उसके तहत ही कैच the rain campaign, और इस कैंपेन को एन बीरेन सिंह ने लॉन्च किया था। याद रखिएगा ये रिसेंटली ही लॉन्च किया गया है। अगला क्वेश्चन है, which state government launched e Adhigam scheme to distribute tablets to students. तो कौन से राज्य की सरकार ने छात्रों को टैबलेट वितरित करने के लिए ई अधिगम योजना को शुरू किया है? सही आंसर देखिए यहाँ पे हो जाएगा हरियाणा। ओके, ऑप्शन मिस हो गया है, कोई बात नहीं। तो आपका राइट आंसर देखिए यहाँ पे जो होगा वो होगा हरियाणा। तो इस स्कीम के तहत नियरली थ्री लाख स्टूडेंट्स को यहाँ पे टैबलेट्स जो है वो दिए जाएंगे ताकि उनको ऑनलाइन एजुकेशन में उनकी मदद की जा सके। ये जो डिवाइसेस होंगे इनमें प्री लोडेड कंटेंट होगा और साथ ही साथ में देखिए इसमें लर्निंग सॉफ्टवेयर भी इसमें इंक्लूड होंगे। इसमें टू जी बी जो फ्री डेटा है वो सारी की सारी चीज़ें इस, इस, इन डिवाइसेस में दी जाएगी। तो इसे किसने शुरू किया है? हरियाणा से। हरियाणा से बात करते हैं कुछ और न्यूज़ की, देखिए, ताकि हमारा थोड़ा सा और रिवीजन भी हो सके। तो हरियाणा की गवर्नमेंट ने क्रॉप इंश्योरेंस पोर्टल शुरू किया मुख्यमंत्री बागवानी बीमा योजना के लिए। थर्टी फिफ्थ नंबर का जो सूरजकुंड इंटरनेशनल क्राफ्ट मेला है ये कहाँ शुरू हुआ? हरियाणा में। हरियाणा के चीफ मिनिस्टर ने सुषमा स्वराज अवार्ड की अनाउंसमेंट करी फॉर वुमेंस के लिए। मातृशक्ति उद्यमिता स्कीम यहाँ शुरू हुई। हरियाणा कौशल रोजगार निगम वेब पोर्टल शुरू किया गया और हरियाणा की सरकार ने खेल नर्सरी स्कीम शुरू करी ताकि राज्य में जो स्पोर्ट्स है उनको प्रमोट किया जा सके।
अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Nepal's Kami Rita Sherpa has climbed dash for the twenty six time. तो भाई छब्बीसवीं बार चढ़कर इन्होंने अपने प्रीवियस रिकॉर्ड को ही ब्रेक कर दिया है। और कौन सी माउंटेन या कौन सी चोटी पर इन्होंने चढ़ाई करके रिकॉर्ड ब्रेक किया है, तो आंसर हो जाएगा माउंट एवरेस्ट। अच्छा, ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन कई तरीके से पूछ सकते हैं कि जो कामी रीता शेरपा हैं उन्होंने कितनी बार माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई कर ली है, ट्वेंटी सिक्स टाइम कर ली है। ये कौन से कंट्री से बिलोंग करते हैं, तो ये नेपाल से बिलोंग करते हैं। किसने छब्बीसवीं बार चढ़कर माउंट छब्बीसवीं बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई करके एक रिकॉर्ड सेट किया, तो नाम क्या है इनका, कामी रीता शेरपा। तो इन इन तरीकों से आपको ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अच्छा, माउंट एवरेस्ट की बात करते हैं तो माउंट एवरेस्ट की हाइट कितनी है, अब एग्जाम में ये पूछा जा सकता है। देखिए तो ध्यान रखिएगा eight eight four four eight point eight six metre जो है वो माउंट एवरेस्ट की हाइट है। और इन्होंने अपने जो इनका प्रीवियस रिकॉर्ड इन्होंने सेट किया था 2021 में 25वीं बार चढ़कर, उसी को ही इन्होंने इस बार ब्रेक कर दिया है 26वीं बार चढ़ के माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई को। पहली बार इन्होंने थर्टीन्थ ऑफ मई 1994 को माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई की थी। तो क्वेश्चन देखिए कहीं से भी आपका बन सकता है, ये सारी चीज़ें आपको जो है वो फ्रेंड्स ध्यान रखनी है, ठीक है। He hold, he also hold the record for most climbs over 8000 meters. तो देखिए उनके पास ना 8000 मीटर से ऊपर की जितनी भी चोटियाँ होती हैं उनको चढ़ने का जो रिकॉर्ड है वो भी इनके नाम है। एडिशनल इन्फॉर्मेशन में अभी आपको रिसेंट ध्यान होगा प्रियंका मोहिते का। तो प्रियंका मोहिते जो है ये पहली इंडियन वुमेन बनी है जिन्होंने पाँच पीक्स को स्केल किया है जिनकी हाइट अबव 8000 मीटर है। अभी रिसेंटली ही इन्होंने माउंट कंचनजंगा पे चढ़ाई करी। अप्रैल 2021 में इन्होंने माउंट अन्नपूर्णा पे स्केल किया था जो कि टेंथ हाईएस्ट माउंटेन पीक है पूरे वर्ल्ड की, और इस पर चढ़ने वाली ये पहली इंडियन वुमेन क्लाइंबर बनी। तो ये आपको इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स में भी थोड़े से ध्यान रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Who has been appointed as the new chairman and managing director of Hindustan Petroleum Corporation Limited? हाल ही में देखिए एच पी सी एल के नए मैनेजिंग डायरेक्टर कौन बनी है? आंसर हो जाएगा पुष्प कुमार जोशी, इनको हाल ही में अपॉइंट किया गया है। इससे पहले देखिए ये 1 अगस्त 2012 से जो डायरेक्टर थे H R of the corporation में। हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड ये oil and natural gas corporation के तहत ही वर्क करता है। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में और इसके सीईओ है मुकेश कुमार सुराना।
रिसेंट अपॉइंटमेंट्स, तो देखिए सुदर्शन वेणु ये मैनेजिंग डायरेक्टर बने हैं टीवीएस मोटर कंपनी के। नंद मुलचंदानी ये पहले चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर बनी हैं, बिल्कुल ये ध्यान रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Ex petroleum secretary Tarun Kapoor, इन्हें प्राइम मिनिस्टर मोदी जी के एडवाइज़र के लिए अपॉइंट किया गया है। और संगीता सिंह ये सीबीडीटी की नई चेयरमैन अपॉइंट की गई हैं। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है Sudhanshu Dhulia the chief justice of high court has been appointed as the जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट। देखिए सुधांशु धूलिया जो हैं ये कौन सी हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं जिनको अपॉइंट किया गया है एज अ जज ऑफ the supreme court? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? गुवाहाटी हाई कोर्ट। तो फ्रेंड्स ये गुवाहाटी हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस है, ध्यान रखिएगा। और इन्हीं के साथ साथ एक नाम आपको और ध्यान रखना है, गुजरात हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस है जमशेद बुर्जोर परदीवाला, इनको भी एज अ जज अपॉइंट किया गया है सुप्रीम कोर्ट में। तो ये आपको दोनों के दोनों नाम जो है वो याद रखने हैं। कुछ एडिशनल बातें supreme court, sorry high court से रिलेटेड की बात करते हैं तो देखिए प्रेजेंट टाइम में भारत में 25 हाई कोर्ट्स हैं। सबसे पहला हाई कोर्ट जो था वो था कैलकाटा हाई कोर्ट, जिसके एस्टेब्लिशमेंट 1862 में हुई थी, जो सबसे ओल्डेस्ट हाई कोर्ट है इंडिया का। बॉम्बे और मद्रास हाई कोर्ट की एस्टेब्लिशमेंट भी इसी ईयर हुई थी, बट पहले कैलकाटा की हुई थी, then Bombay और मद्रास की हुई थी। सबसे न्यूएस्ट हाई कोर्ट की बात करते हैं तो वो है तेलंगाना हाई कोर्ट और आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट, इनके एस्टेब्लिशमेंट ईयर है 2019। तो ये कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है dash is observed as the birth anniversary of Maharana Pratap. किस दिन महाराणा प्रताप जी की जो है बर्थ एनिवर्सरी के रूप में उस दिन को सेलिब्रेट करती हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स नाइन्थ ऑफ मे। तो नाइन्थ ऑफ मे को जो है ऑब्जर्व की जाती है birth anniversary of Maharana Pratap. He was the most well known Rajput king of Mewar और ये मेवाड़ के थर्टीथ किंग थे। इनका जन्म हुआ था 1540 में। काफ़ी सारी बैटल्स उन्होंने लड़ी थी मुगल्स के साथ में, लेकिन जो सबसे आइकॉनिक बैटल थी वो थी battle of Haldi Ghati. He is celebrated as the first native freedom fighter of the nation. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं बस हमें जो कि याद रखनी है। अगला क्वेश्चन है who clinch the Madrid Open title beating defending champion Alexander Zverev. देखिए अलेक्जेंडर ज़्वेरेव को हराकर मैड्रिड ओपन का जो टाइटल है वो किसने जीता है? सही आंसर हो जाएगा कार्लोस अल्कराज। तो कार्लोस अल्कराज ने देखिए इसमें डिफीट किसे किया है? तो याद रखेंगे अलेक्जेंडर ज़्वेरेव को इन्होंने इसमें डिफीट किया है। It is his second Masters thousand crown.
आफ्टर मियामी। तो मियामी के बाद ये उनका दूसरा मास्टर्स 1000 का जो है वो क्राउन है। और अर्लियर देखिए Tunisia Ons Jabeur clinched women singles title to become the first African player to win a W T A one thousand event. तो ट्यूनीशिया की इन, जो ओन्स जैब्योर है ना, इन्होंने वुमेन सिंगल का जो है वो इसमें टाइटल जीता था। किसमें? जो हम बात कर रहे हैं A T P masters thousand वाली, ठीक है। क्वेश्चन है अगला हमारा, in which country did the International Shooting Sports Federation Junior World Cup begin in May 2022? देखिए जो International Shooting Sports Federation Junior World Cup है, इस ये किस देश में शुरू हुआ है? सही आंसर हमारा हो जाएगा यहाँ पे जर्मनी में ये शुरू हुआ है। मनु भाकर और सौरभ चौधरी जो हैं इसमें इंडियन कॉन्टीजेंट को इसमें लीड करेंगे। National Rifle Association of India ने शॉर्टलिस्टेड किए हैं as many as 51 shooters for the German World Cup के लिए, जिसमें अनीश बानवाला, नामिया कपूर, विवान कपूर एक्सेट्रा। तो टोटल 51 शूटर्स को यहाँ पर शॉर्टलिस्टेड किया गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है the Indian Grand Prix 3 and 4 which were rescheduled to be held in Madurai has now shifted to dash. देखिए जो Indian Grand Prix 3 and 4 है ना, ये मदुरई में होने वाली थी, लेकिन अब इसको शिफ्ट कर दिया गया है और अब ये कहाँ पे होगी, तो ये होगी अब भुवनेश्वर में, ठीक है। तो अब ये भुवनेश्वर में इसको जो है वो कराया जाएगा। और बात करते हैं, देखो भुवनेश्वर में ट्वेंटी फर्स्ट मई से ले और ट्वेंटी फोर्थ मई को इसको जो है वो रीशेड्यूल्ड किया गया है। पहले ये मदुरई में होने वाली थी seventeenth May and twenty first May को, लेकिन अब इसको रीशेड्यूल किया गया। तो आपको क्या याद रखना है कि ये होने कहाँ वाली थी, मदुरई में, होगी कहाँ अब, भुवनेश्वर में। तो दो ही पॉइंट यहाँ से पूछ सकते हैं। देखिए ग्रैंड प्रिक्स की बात आती ही है तो थोड़ा सा हम फार्मूला वन ग्रैंड प्रिक्स के जो रेस विनर्स हैं इनको रिवाइज कर लें ज़रा। तो देखिए बहरीन जो ग्रैंड प्रिक्स हुई ये किसने जीती, चार्ल्स लेक्लर्क, जो कि फरारी के रेसर हैं और कंट्री है इनकी Monaco. Saudi Arabian Grand Prix ये जीती मैक्स वर्स्टैपेन ने, रेड बुल के रेसर हैं और नीदरलैंड से बिलोंग करते हैं। Australian Grand Prix again Charles Leclerc and जो भी एमिलिया रोमाग्ना ग्रैंड प्रिक्स हुई वो जीती मैक्स वर्स्टैपेन ने। तो चार हमारी ग्रैंड प्रिक्स हुई हैं, जिसमें से दो जीती हैं चार्ल्स लेक्लर्क ने और दो जीती हैं मैक्स वर्स्टैपेन ने। तो इस तरीके से ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, Which of the Following has acquired the right to own and operate a franchise in UAE T twenty league. इनमें से किसने U A T twenty league में एक जो है फ्रेंचाइजी को ऑपरेट और उसको मतलब एक ओन करने का जो अधिकार है वो हासिल किया है? ये अधिकार हासिल किया है अडानी स्पोर्ट्स लाइन ने। तो देखिए जो एमिरेट्स क्रिकेट बोर्ड है उनके द्वारा जो है वो लाइसेंस मिला है। U A T twenty league जो होता है ना, ये एक एनुअल इवेंट होता है जिसमें थर्टी फोर मैचेस का कंपटीशन होता है और टोटल इसमें सिक्स टीम जो है भाग लेती हैं। रिसेंट स्पोर्ट्स न्यूज़ की देखिए बात करते हैं तो तमिलनाडु ने पंजाब को डिफीट किया इन नेशनल बास्केटबॉल चैम्पियनशिप के फाइनल में। उसके बाद देखिए India will host street child cricket world cup in 2023। Next देखिए जो prestigious Reykjavik open chess tournament हुआ, ये जीता आर प्रज्ञानंद ने। और 2026 में जो कॉमनवेल्थ गेम होंगे ना, उसे कौन होस्ट करेगा, तो उसे ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया में कराया जाएगा। तो ये थे फ्रेंड्स हमारे सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। कल मैंने आप लोगों से फर्स्ट क्वेश्चन पूछा था कि जो लोटस टेम्पल है ना, उसको किस देश के आर्किटेक्ट ने डिज़ाइन किया, तो राइट आंसर है ईरान। तो ईरान, ईरानियन आर्किटेक्ट फेरी बोज सभा ने इसको डिज़ाइन किया था। सेकंड क्वेश्चन था तो फेमस महाबोधि टेम्पल है जो कि बोध गया बिहार में है, इसे किसने बिल्ड किया, तो अशोक रूलर के द्वारा इसको बिल्ड किया गया। तो आप सभी ने सही आंसर करे हैं। Thank you so much guys for comment करने के लिए। आज के हमारे कमेंट है Pallavi Kumari, Raju SP and Sunil Kumar. Thank you so much. आज का पहला question, a mixture of salt and sugar, यानी जो नमक और चीनी का मिक्सचर होता है ना, उसको हम क्या कहते हैं, ये आप लोग मुझे बताइएगा। और सेकंड क्वेश्चन है, when was the first nuclear explosion test carried out by India. भाई पहला जो न्यूक्लियर एक्सप्लोजन टेस्ट हुआ था भारत के द्वारा, वो कौन से वर्ष में किया गया था। तो ये थी हमारी फ्रेंड्स आज की वीडियो। मैं आशा करती हूँ कि आज की वीडियो के भी सभी क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से क्लियरली समझ आए होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। गाइस ऐसे ही तैयारी आप लोग करते रहे और आपकी जो भी डिमांडिंग टॉपिक्स हैं वो सब आपको धीरे-धीरे प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। ऑलरेडी चैनल पे बहुत सारी चीज़ें अपलोडेड भी हैं, आप उनको भी ज़रूर चेकआउट करें क्योंकि वहाँ से भी आपको काफ़ी सारी नॉलेज मिल जाएगी। Thank you so much for watching this video.